इस छटी YMCA कोका कोला मुक्यबाजी प्रतियोगिता में लगभग 50 विदेशी मुक्यवाजों के साथ भारतिय मुक्यवाजों को एक अस्तरिय अभ्यास का बेहतरीन मौका मिल रहा है। एशी आठ से पहले जहां डिंको सीम की पहचान इसी प्रतियोगिता से बनी थी, कल एक और भारतिय मुक्यवाज शुरेश ने कॉमन वेल्ट खेलों के शुरण पदक वीजेता सैफोक को हरा कर एक करिश्मा सा कर दिया। अब जहां सबकी निगाहें सिड्नी ओलम्पिक पर हैं वहीं इन प्रतिभाशालिक हिलाडियों को और भी अभ्यास की जरूरत दिखती है। मैं पेले बार इसको कमल वेल्ट गीम का आप में ऐसा जीद रहा है। अज़ा था में और यासा परवेंस दे सको। तो जो अलेंपिक एसन गेम वोलकॉब में उसे परवेंस दे सको। मैं इस इधर में पेली बार चेनेर में आय ना इस लिए खिल किया है। मुक्यबाजी की हमारे देश में शाणदार परमपरा तो नहीं पर इन में प्रतिभावों की कोई कमें नहीं दिखती। हालाकि इस प्रतियोगता में डिंको और जितेंद्र जैसे खिलाडी चोटों की वज़े से हिस्सा नहीं ले रहे हैं, मगर नए खिलाडियों में जोश की कोई कमी नहीं लगती। हम तो कोशिश करेंगे, अलिम्पिक 2000 में एक मेडल जरूर जिताएंगे, एक बोल्ड मेडल और ये तो हमारा अभी ये मोटो जो है, अभी होने वाला है, क्योंकि दिंको सिंग में हमें बहुत कॉपलिन्स है। हमारा इतना कबरिज करते तो हैं, लेकिन इतना करते नहीं हैं, दिखाते नहीं हैं लोग, करते तो हैं लेकिन आज भी तो कर रहे हैं, लेकिन जैसे पहले तो कभी दिखाया भी नहीं हैं हमारा नेस्वल गेम्स में भी, हमारा बोक्सिंग तो हमारे करबारे बताते हैं कि द उ्प्राइब